पित्रों को खुश करने के लिए पित्री पक्ष एक बहुत ही अच्छा अफसर होता है इस दौरान धर के सदस्य पित्रों को खुश करने के लिए तरपन, पिंडदान, श्राध, ब्राहमन भोज आदी करते हैं पंचांग के अनुसार वर्ष 2023 में पित्री पक्ष का आरंब 29 सितंबर से हो चुका है और 14 अक्टूबर 2023 को इसकी समाप्ती होगी इस दौरान पूजापाट डानपुन्य करने से पित्री खुश होकर पूरे परिवार की जोली खुशियां से भर देते हैं तो चलिए इस मौके पर जानते हैं कि पित्री पक्ष के दौरान कौन सी चीज का दान करने से पूर्वजख उश होकर हर परेशानी को दूर करते हैं इन चीजों का करेदा जो मान्यताओं के अनुसार जो को धर्ती का पहला अनाच माना गया है पित्री पक्ष के दौरान इसे खरीदने से अन्नधन के भंडार हमेशा भरे रहते हैं धार्मिक दृष्टी कोन से इसे देखा जाए तो जो को सोने के समान माना जाता है जो व्यक्ति इसका दान करता है उसे स्वर्ण दान के समान फल प्राप्थ होता है इससे पित्री दोश दूर होता है सर्सों और चमेली का तेल पित्र पक्ष के दौरान सर्सों और चमेली के तेल का दान करने से घर में चल रही आर्थिक तंगी दूर होती है और धन का आगमन बना रहता है वहीं इसी के साथ श्राद्ध पक्ष में पित्रों के नाम का सरसों के तेल का दीबक लगाना चाहिए ऐसा करने से वे प्रसंद होते हैं म्यूनर एक काल तिल कहते हैं कोई भी श्राद्ध काले तिल के बिना पूर्ण नहीं होता तरपण के दौरान हाथ में जल और काला तिल लेकर ही पूर्वजों को जल अर्पित किया जाता है इन दिनों में काला तिल खरीबने और दान करने से धन का विस्तार होता है और संतान की सुख की कामना भी पूर्ण हो जाती है कुश श्राध में कुशा को बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है कुशा की अंगूठी पहन कर ही पूर्वजों का तरपण किया जाता है कहते हैं इसके बिना वो जल्स विकार नहीं करते हैं माना जाता है कि कुश की उत्पत्ती श्री हरी रोम से हुई है ऐसे में अगर कुश को घर में लाने से परिवार में खुशाली बनी रहती है और बिगडे हुए काम भी बन जाते हैं चावल पित्री दोश निवारण के लिए चांदी का दान भी शुभ माना जाता है पित्रों का ध्यान करके अगर चांदी का दान किया जाए तो आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है